Hello everyone, daily current affair series में आज हम लोग देखेंगे 10 से 12 फरवरी 2024 के Current affairs. और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो आते हैं पहले Current affairs पे। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक वितरण योजना के माध्यम से वितरित अंत्योदय अन्न योजना परिवारों के लिए चीनी सब्सिडी की योजना को कब तक बढ़ाने को मंजूरी दी? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है 31 मार्च 2026 तक, ऑप्शन बी है 31 मार्च 2025 तक, ऑप्शन सी है 31 मार्च 2027 तक, ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर क्या होगा? तो दो साल के लिए बढ़ाया गया है, दो साल के लिए बढ़ाया गया है और कब तक? 31 मार्च 2026 तक। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। तो आपको दोनों पॉइंट याद रखना है, कितने साल के लिए बढ़ाया गया है? दो साल के लिए। कब तक? 31 मार्च 2026 तक। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सार्वजनिक वितरण योजना के माध्यम से वितरित अंत्योदय अन्न योजना परिवारों के लिए चीनी सब्सिडी की योजना को कब तक बढ़ाने को मंजूरी दी? तो 31 मार्च 2026 तक। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू किया गया था? अप्रैल 2020 में। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कब शुरू किया गया था? अप्रैल 2020 में। और जब शुरू किया जब शुरू किया गया था तो तीन महीने के लिए किया गया था, अप्रैल 2020 से लेके जून 2020 की अवधि के लिए। फिर इसे एक्सटेंड किया गया और 31 दिसंबर 2023 को समाप्त होने वाला था। फिर पाँच साल के लिए एक्सटेंड किया गया और अब यह 2028 के अंत तक लागू रहेगा। इस योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत कवर किए गए सभी लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति प्रति माह पाँच किलोग्राम खाद्यान्न मुफ्त प्रदान किया जाता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना है। अगले पॉइंट पे आते हैं। कैबिनेट ने परिधान और कपड़ों के निर्यात के लिए राज्य और केंद्रीय करों और लेवी की छूट योजना को कब तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है? तो 31 मार्च 2026 तक। और ये लॉन्च कब हुआ था? 2020 में। कैबिनेट ने परिधान और कपड़ों के निर्यात के लिए राज्य और केंद्रीय करों और लेवी की छूट योजना को कब तक जारी रखने की मंजूरी दे दी है? 31 मार्च 2026 तक। और लॉन्च कब हुआ था? 2020 में। अगला जो हमारा पॉइंट है, पशुपालन और संरचना विकास निधि कोविड 2025-26 तक अगले तीन वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है। पशुपालन और संरचना विकास निधि को कितने वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया है? तीन वर्षों के लिए 2025-26 तक। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्टेट पीसीएस में आता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में खबरों में रहा Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant किस राज्य में स्थित है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है असम, ऑप्शन बी है छत्तीसगढ़, ऑप्शन सी है उत्तराखंड, ऑप्शन डी है हरियाणा। सही आंसर क्या होगा?
ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हरियाणा। हाल ही में खबरों में रहा Deenbandhu Chhotu Ram thermal power plant किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा हरियाणा में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब किसने जीता? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है लुका नार्दी, ऑप्शन बी है एंटी एंडी मरे, ऑप्शन सी है सुमित नागल, ऑप्शन डी है इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा सुमित नागल। हाल ही में चेन्नई ओपन टेनिस टूर्नामेंट का एकल खिताब किसने जीता? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा सुमित नागल। इन्होंने हराया किसे? लुका नार्दी को। अच्छा, लुका नार्दी कौन से देश के है? इटली के है, इटली के है। और सुमित नागल ने किसे हराया? लुका नार्दी को। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। ऐसा करने वाले सुमित नागल दसवें इंडियन बने हैं और पाँच साल में पहले बने हैं जिन्होंने एटीपी मेंस सिंगल रैंकिंग में टॉप हंड्रेड में जगह बनाई है। और सुमित नागल की रैंक कितनी है? तो 98। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखने हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। महमूदिया आर्द्रभूमि किस देश के महत्वपूर्ण डेन्यूब डेल्टा पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है फ्रांस, ऑप्शन बी है रोमानिया, ऑप्शन सी है जर्मनी, ऑप्शन डी है आयरलैंड। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा रोमानिया। महमूदिया वेटलैंड किस देश के महत्वपूर्ण डेन्यूब डेल्टा पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा रोमानिया। अच्छा, भारत में अभी प्रेजेंट में टोटल रामसर साइट कितना है? Total Ramsar site in India तो अभी प्रेजेंट में कितना है? अस्सी है। और आपको बताना है सबसे ज़्यादा रामसर साइट किस राज्य में है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अब कुछ स्टैटिक पॉइंट देख लेते हैं। रोमानिया से कौन-कौन से देश टच करते हैं? तो नॉर्थ में आपका यूक्रेन है, उत्तर में आपका है यूक्रेन है, साउथ में, साउथ में आपका है, साउथ में बुल्गारिया है, नॉर्थ ईस्ट में है मोल्डोवा, नॉर्थ ईस्ट में है आपका मोल्डोवा। सर्बिया कहाँ है? सर्बिया है साउथ वेस्ट में, सर्बिया आपका है साउथ वेस्ट में है, और हंगरी है वेस्ट में, हंगरी आपका है वेस्ट में। तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नॉर्थ में यूक्रेन है, साउथ में बुल्गारिया है, नॉर्थ ईस्ट में मोल्डोवा है, साउथ वेस्ट में क्या है? सर्बिया है, और वेस्ट में हंगरी है। इसके अलावा जो ब्लैक सी है ये साउथ ईस्ट में है, किसके? रोमानिया के, साउथ ईस्ट में है, साउथ ईस्ट में ब्लैक सी है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं। रोमानिया के नॉर्थ में, उत्तर में यूक्रेन है, साउथ में बुल्गारिया है, साउथ वेस्ट में सर्बिया है, हंगरी वेस्ट में है, मोल्डोवा नॉर्थ ईस्ट में है और साउथ ईस्ट में है, साउथ ईस्ट में है ब्लैक सी। अब ब्लैक सी के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। ब्लैक सी इनलैंड सी है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ब्लैक सी जो है ये आपका इनलैंड सी है। और ब्लैक सी कितने देशों के साथ सीमा बनाती है, कितने देशों को टच करती है? तो एक तो आपका हो गया, यहाँ पे देख रहे हैं बुल्गारिया हो गया, टर्की हो गया, इसके अलावा जॉर्जिया, इसके अलावा जॉर्जिया, रोमानिया, रोमानिया, हाँ रोमानिया टच कर रहा है, यूक्रेन और रसिया, यूक्रेन, यूक्रेन और रसिया, रूस। तो ब्लैक सी छह देशों को टच करता है। रोमानिया हो गया आपका, रोमानिया हो गया, बुल्गारिया हो गया, मैप में दिख रहा है, टर्की हो गया, जॉर्जिया हो गया, यूक्रेन हो गया और रसिया हो गया। तो ब्लैक सी छह देशों को टच करता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है ब्लैक सी से। ब्लैक सी कनेक्ट करता है सी ऑफ अजोव को और स्ट्रेट ऑफ केर्च को, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। फिच की भविष्यवाणियों के अनुसार वित्त वर्ष 2025-26 में भारत के लिए अनुमानित राजकोषीय घाटा क्या है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है 5.1%, ऑप्शन बी है 5.4%, ऑप्शन सी है फाइव फाइव परसेंट, ऑप्शन डी है 5.8%। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 5.4%। फिच की भविष्यवाणियों के अनुसार वित्त वर्ष 25-26 में भारत के लिए अनुमानित राजकोषीय घाटा क्या है? तो 5.4%। और अभी जो अंतरिम बजट आया हुआ था, अंतरिम बजट 2024, 2024 उसमें निर्मला सीतारमन जी ने बताया था कि कितना होगा, 5.1% होगा। और फिच के अनुसार कितना होगा, 5.4%। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में समाचारों में देखी गई समर्थ योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए समर्थ का मतलब क्या हुआ, smart advanced manufacturing and rapid transformation hub. Samarth का मतलब क्या हुआ, smart advanced manufacturing and rapid transformation hub. और इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, एमएसएमई को सहायता प्रदान करना। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। हाल ही में समाचारों में देखी गई समर्थ स्कीम का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, एमएसएमई को सहायता प्रदान करना। और नोडल मिनिस्ट्री कौन है समर्थ स्कीम की? नोडल मिनिस्ट्री एग्जाम में पूछ सकता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल।
Ministry of textile. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है हैदराबाद, ऑप्शन बी है भोपाल, ऑप्शन सी है चेन्नई, ऑप्शन डी है नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद। दक्षिण भारत सांस्कृतिक केंद्र की स्थापना किस शहर में की गई? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा हैदराबाद। और किसने किया? संगीत नाटक अकादमी ने। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सरकार ने बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान के माध्यम से छह लेन एलिवेटेड राजमार्ग के निर्माण का प्रस्ताव दिया है। यह किस राज्य में स्थित है? काफ़ी विरोध हुआ है इसके खिलाफ। The government has proposed construction a six lane elevated highway through Bannerghatta National Park. It is situated in which state? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है मेघालय, ऑप्शन बी है असम, ऑप्शन सी है तमिलनाडु, ऑप्शन डी है कर्नाटक। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक। बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा कर्नाटक में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का खिताब किस किस देश ने जीता? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है न्यूजीलैंड, ऑप्शन बी है दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया, ऑप्शन डी है भारत। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया। आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का खिताब किस देश ने जीता? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया ने किसे हराया? भारत को। ऑस्ट्रेलिया ने किसे हराया? भारत को। कितने रन से? 79 रन से। और ये मैच हुआ कहाँ पे था? तो साउथ अफ्रीका में। और साउथ अफ्रीका में कहा? At Williamson Park in Benoni. तो ये भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे हुआ? साउथ अफ्रीका में हुआ आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024। और जो फाइनल हुआ कहाँ पे हुआ? At Williamson Park in Benoni. और ऑस्ट्रेलिया ने चौथी बार टाइटल जीता है आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप का। और भारत की तरफ से कप्तान कौन थे? उदय शर्मा थे। भारत की तरफ से जो कैप्टन है उनका नाम क्या है? उदय, सॉरी उदय शर्मा बोल रहा हूँ, उदय सहारन, उदय सहारन। और इन्होंने सबसे ज़्यादा रन बनाए, सबसे ज़्यादा रन बनाए। कितना कितना बनाया था इन्होंने? 327। इसके अलावा प्लेयर ऑफ द मैच किसे दिया गया था? प्लेयर ऑफ द मैच उनका नाम है Mahli Beardman. Player of the match किसे मिला? महाली, मैं यहां पे लिख दे रहा हूं, महाली बियर्डमैन, बियर्डमैन। तो ये नाम आपको याद रखना है, पूछ सकता है एग्जाम में कि आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 में के फाइनल में player of the player of the match किसे मिला था? तो महाली बियर्डमैन को। किस देश के है? ऑस्ट्रेलिया से है। और ऑस्ट्रेलिया के कप्तान कौन थे? ह्यूज वेब, वेबगन, ठीक है, वेबगन जो भी प्रोनाउंस करते हो आप। तो आपको याद क्या क्या रखना है, आईसीसी अंडर 19 विश्व कप दो हज़ार तेईस, दो हज़ार चौबीस का खिताब किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। ऑस्ट्रेलिया ने हराया किसे? भारत को। और ऑस्ट्रेलिया ने यह टाइटल चौथी बार जीता। ऑस्ट्रेलिया के कैप्टन कौन है? ह्यूज वेबगेन। इसके अलावा भारत के कप्तान कौन थे? उदय सहारन। और सबसे ज़्यादा रन किसने बनाए? उदय सहारन ने। कितना? 327। और प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड किसे मिला? तो महाली बियर्डमैन को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ए आई सी टी ई द्वारा शुरू की गई विदेश में प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए छात्राओं को, छात्रों को सहायता, support to students for participating in competition abroad योजना का प्राथमिक उद्देश्य क्या है? तो यहाँ मैं सीधे आंसर बता रहा हूँ, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, तकनीकी शिक्षा में भारतीय छात्रों की वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता को बढ़ाना। ए आई सी टी ई द्वारा शुरू की गई विदेश में प्रतियोगिताओं में भाग लेने के लिए छात्रों को सहायता, support to students for participating in competitions abroad योजना का प्राथमिक उद्देश्य, प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, तकनीकी शिक्षा में भारतीय छात्रों की वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता को बढ़ाना। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। राष्ट्रीय गठबंधन पार्टी, नेशनल कोएलिशन पार्टी के अलेक्जेंडर स्टब ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव में मामूली अंतर से जीत हासिल की? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है नॉर्वे, ऑप्शन बी है फिनलैंड, ऑप्शन सी है इंडोनेशिया, ऑप्शन डी है डेनमार्क। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, फिनलैंड। राष्ट्रीय गठबंधन पार्टी के अलेक्जेंडर स्टब ने किस देश के राष्ट्रपति चुनाव में मामूली अंतर से जीत हासिल की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, फिनलैंड। इसके अलावा एक और पॉइंट आपको याद रखना है, ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थे फिनलैंड के, तो ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कौन सा संगठन फ्यूचर सर्कुलर कोलाइडर, शॉर्ट में इसे बोलते हैं एफ सी सी, एक कण त्वरक जो लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर को बौना बना देगा, बनाने की अपनी योजना को आगे बढ़ा रहा है। Which organisation is pushing its plan to build the future circular collider, a particle accelerator that will dwarf the large hadron collider.
आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है डीआरडीओ, ऑप्शन बी है नासा, ऑप्शन सी है जाक्सा, ऑप्शन डी है सीईआरएन। सीईआरएन का मतलब क्या हुआ? The European Organisation for Nuclear Research. कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड में, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा CERN। Which organisation is pushing its plan to build the future circular collider, a particle accelerator that will dwarf the large hadron collider? तो ऑप्शन सी, आप ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा सीईआरएन। सीईआरएन का मतलब क्या हुआ? The European Organisation for Nuclear Research. कहाँ स्थित है? स्विट्जरलैंड में। जो आपका एलएचसी है, लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर, ये क्या है? पार्टिकल एक्सेलरेटर है। और सीईआरएन प्लान बना रहा है कि इससे भी थ्री टाइम्स बिगर बनाया जाए और उसे क्या कहा जाएगा? FCC, future circular collider. तो आपको याद यहां से क्या क्या रखना है? सबसे पहले एलएचसी क्या है? तो एलएचसी क्या है? एक पार्टिकल एक्सेलरेटर है, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे। और एलएचसी का मतलब क्या हुआ? लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर। और अभी सीईआरएन एक प्रोग्राम बना रहा है कि थ्री टाइम्स बिगर बनाना है किससे? एलएचसी से, और उसका नाम क्या होगा? Future circular collider. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन, वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट, जो हाल ही में समाचारों में देखा गया, प्रतिवर्ष किस संस्थान द्वारा आयोजित किया जाता है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है नीति आयोग, ऑप्शन बी है वर्ल्ड बैंक, ऑप्शन सी है the Energy and Resources Institute, short में इसे बोलते हैं TERI, T E R I, option D है नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा TERI, the Energy and Resources Institute. World Sustainable Development Summit जो हाल ही में समाचारों में देखा गया, प्रतिवर्ष किस संस्थान द्वारा आयोजित आयोजित किया जाता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा the Energy and Resources Institute के द्वारा। शॉर्ट में से क्या बोलते हैं? टेरी। अच्छा, टेरी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में। और वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट ये कब शुरू हुआ था? तो दो हज़ार एक से शुरू हुआ था, दो हज़ार एक से शुरू हुआ था, याद रखना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। इस बार कौन सा एडिशन हुआ? तो तेईसवां एडिशन हुआ, इस बार तेईसवां एडिशन था। और इसकी थीम क्या थी? सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट थीम है। और ये कहाँ पे हुआ था? न्यू दिल्ली में हुआ था। तेईसवां एडिशन न्यू दिल्ली में हुआ। और इसकी थीम क्या थी? Leadership for sustainable development and climate justice. तो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपको याद रखने हैं। सबसे पहले वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट कौन आयोजित करता है हर एक साल? तो TERI, T E R I, the energy and resources institute. TERI की स्थापना कब हुई थी? 1974 में। World sustainable, world sustainable development summit कब से शुरू हुआ? 2001 से। इस बार कौन सा एडिशन था? 23वां एडिशन। कहाँ पे हुआ? न्यू दिल्ली में। और इसकी थीम क्या थी? Leadership for sustainable development and climate justice. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। दी गई सूची में से 2024 में भारत रत्न किसे मिला? Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, PV Narasimha Rao, Charan Singh, M S Swaminathan, Jitendra. तो कर्पूरी ठाकुर जी, जी को भी मिला है, बिहार से, लाल कृष्ण आडवाणी जी को भी मिला है, पीवी नरसिम्हा राव जी को भी मिला है, चौधरी चरण सिंह जी को भी मिला है और एम एस स्वामीनाथन जी को भी मिला है। जितेंद्र को नहीं मिला है, तो ये नहीं होगा। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, 1 2 3 4 एंड 5। दी गई सूची में से 2024 में भारत रत्न किसे मिला? तो 5 लोगों को मिला है, Karpoori Thakur, Lal Krishna Advani, PV Narasimha Rao, Charan Singh, M S Swaminathan. तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, 1 2 3 4 एंड 5। अब यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि जनरली दिया जाता है 3 लोगों को, ठीक है, मैक्सिमम 3 लोगों को दिया जाता है, लेकिन इस बार भारत रत्न 5 लोगों को दिया गया है और इससे पहले 1999 में 4 लोगों को दिया गया था, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कब दिया गया? 2024 में कितने लोगों को? 5 लोगों को। इससे पहले 1999 में 4 लोगों को दिया गया था। और 2020 से 2020 से 2023 तक किसी को नहीं मिला था, किसी को भारत रत्न नहीं, नहीं मिला था। इसके अलावा भारत रत्न की शुरुआत कब से हुई थी, कब एस्टेब्लिश हुआ था भारत रत्न? तो क्या आंसर होगा? एस्टेब्लिश इन, ये आपका हुआ था 1954 में। कब हुआ था? 1954 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाल ही में किस शहर ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए मुफ्त बस यात्रा की घोषणा की? समझ तो आ ही गया होगा। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, नई दिल्ली। हाल ही में किस शहर ने ट्रांसजेंडर समुदाय के लिए मुफ्त बस यात्रा की घोषणा की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, नई दिल्ली। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में नवाचार और अनुसंधान के लिए आईआरईडीए ने किसके साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? अच्छा, आईआरईडीए का मतलब क्या हुआ? Indian renewable, Indian renewable energy development agency, energy development agency कब एस्टेब्लिश हुआ था? एजेंसी एस्टेब्लिश आपका हुआ था कौन सी ईयर में? उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी में। आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है आईआईटी पटना, ऑप्शन बी आईआईटी भुवनेश्वर, ऑप्शन सी आईआईटी बीएचयू, ऑप्शन डी नन ऑफ these, इनमें से कोई भी नहीं। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा आईआईटी भुवनेश्वर। नवीकरणीय ऊर्जा क्षेत्र में नवाचार और अनुसंधान के लिए आईआरईडीए ने किसके साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा आईआईटी भुवनेश्वर के साथ। आईआरईडीए का मतलब क्या हुआ? Indian renewable energy development agency. कब एस्टेब्लिश हुआ था? उन्नीस सौ सतासी में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फारूक नाजकी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, किस पेशे से जुड़े थे? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है वैज्ञानिक, ऑप्शन बी है शूटर थे, ऑप्शन सी है पॉलिटिशियन, ऑप्शन डी है पोएट कवि। तो जो फारूक नाजकी थे, इनका पूरा नाम था मीर मोहम्मद फारूक नाजकी। ये वेटरन ब्रॉडकास्टर और पोएट थे। तो गिवन ऑप्शन में ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, पोएट कवि। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वायु प्रदूषण पूर्वानुमान model, air pollution forecasting model में सुधार के लिए किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पूरे एशिया में मैराथन अनुसंधान उड़ानें, मैराथन रिसर्च फ्लाइट संचालित करना शुरू कर दिया है? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है नासा, ऑप्शन बी है इसरो, ऑप्शन सी है ईएसए, ऑप्शन डी है जाक्सा। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा NASA. Air pollution forecasting models में सुधार के लिए किस अंतरिक्ष एजेंसी ने पूरे एशिया में मैराथन अनुसंधान उड़ानें, मैराथन रिसर्च फ्लाइट संचालित करना शुरू कर दिया है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा नासा। अब इसे सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं। ये आपका एक एयरक्राफ्ट है, इसमें आपका लेबोरेटरी है, प्रयोगशाला है, तो इसे क्या बोलेंगे? फ्लाइंग, इसे क्या बोलेंगे? फ्लाइंग लेबोरेटरी बोलेंगे। और इसका नाम क्या है? DC eight airborne science laboratory. जो ये एयरक्राफ्ट है इसका नाम क्या है? DC eight airborne, airborne science laboratory. और ये करेगा, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो यह एयर पॉल्यूशन को फोरकास्ट करेगा, जो वायु एयर पॉल्यूशन को क्या करेगा? फोरकास्ट करेगा। और इसे किसने तैयार किया है? नासा ने। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। और यह विश्व का सबसे बड़ा फ्लाइंग लेबोरेटरी है, तो ये भी आपको याद रखना है। विश्व का सबसे बड़ा flying laboratory DC eight airborne science laboratory या डीसी एट फ्लाइंग लेबोरेटरी भी बोल सकते हैं सिंपल। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
किलकारी कार्यक्रम एक मोबाइल स्वास्थ्य पहल हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई? आपके पास ऑप्शन है, ऑप्शन है गुजरात, ऑप्शन बी है महाराष्ट्र, ऑप्शन सी है both A and B, option D है असम। सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, बोथ ए एंड बी। हाल ही में किलकारी कार्यक्रम एक मोबाइल स्वास्थ्य पहल हाल ही में किस राज्य में शुरू की गई? तो गुजरात और महाराष्ट्र। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अच्छा, इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है? जो किलकारी कार्यक्रम है इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? तो पब्लिक हेल्थ, पब्लिक हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करना, को मजबूत करना। और आज के आखिरी Current affairs पे आते हैं। देश में फुटबॉल खेल को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, फीफा के साथ। देश में फुटबॉल खेल को बढ़ावा देने के लिए शिक्षा मंत्रालय ने किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, फीफा के साथ। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका PDF चाहिए तो आप हमारे Telegram channel Pratik IQ current affair को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।